सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस हफ्ते की ईवी न्यूज़ के साथ। तो सबसे पहले यहाँ पे टेस्ला ने एक ऐसी बैटरी बनाई है जिसकी वारंटी होगी 16 लाख किलोमीटर, यानी कि 16 लाख किलोमीटर तक आप इसे चला सकते हैं। 16 किलोमीटर का मतलब तो मेरे हिसाब से अनलिमिटेड वारंटी ही हो गया। तो टेस्ला ने ऐसा कारनामा करके दिखाया है। अब कहा जा रहा है कि ये और जो गाड़ियाँ होंगी, इलेक्ट्रिक कार्स होंगी, उनमें भी यूज़ की जा सकती हैं। सो दोस्तों आपको टार्जन द वंडर का ज़रूर याद होगी, आपने ज़रूर देखी होगी और आपको काफ़ी अच्छी भी लगती होगी। तो गाइज़ ये कार डिज़ाइन की गई थी डीसी के द्वारा, डीसी कंपनी के द्वारा। तो उसी कंपनी ने अपनी एक स्पोर्ट्स कार दिखाई है कि अब कंपनी का कहना है कि वो टीसीए इलेक्ट्रिक नाम के एक कार लाने वाले हैं और जो अभी, अ, अभी डेवलप हो ही रही है, अभी वो ज़ीरो से हंड्रेड तक 5.5 सेकंड में चली जाती है, बट कंपनी चाहती है कि वो zero to hundred four second में जाए। अब बताया गया कि इसका प्राइस जो है वो 35 से 40 लाख के बीच होने वाला है। अब डीसी कहना है कि अगर सब कुछ ठीक ठाक जाता है तो इंडिया में डेवलप्ड हुई स्पोर्ट्स कार, वो भी इलेक्ट्रिक, ये पहली ही होगी। अब किया मोटर्स ने कहा है कि वो एक ऐसी कार लेके आने वाले हैं जो होगी सिर्फ 25 मिनट में फुल चार्ज, और फुल चार्ज में वो देगी चार, चार सौ तिरासी किलोमीटर की रेंज। तो मेरे हिसाब से अब जो हमारी, जो हम डिपेंडेंट है ना पेट्रोल पे, वो धीरे-धीरे कम होता जा रहा है। अब देखते हैं 2022 से पहले तो मेरे हिसाब से कोई भी बढ़िया सी कार इंडियन मार्केट में नहीं आएगी, जो जिसकी भी न्यूज़ आ रही है वो 2022 तक कूद ही जाएगी। तो अच्छी बात है, 25 मिनट में कार फुल चार्ज हो रही है, इससे बढ़िया बात हो ही क्या सकती है। अगली न्यूज़ निकल के आ रही है हीरो मोटर की तरफ से। जब से लड़ाई हुई है हीरो होंडा की, दोनों अलग-अलग हो गए हैं। होंडा तो एक्टिवा ही बनाया जा रहा है, उसे तो कोई फुर्सत नहीं है इलेक्ट्रिक बनाने की। तो हीरो ने यहाँ पे अब सोचा है, हीरो मोटर्स ने, हीरो इलेक्ट्रिक अलग है, हीरो मोटर्स है जिसकी हम माइस्ट्रो देखते हैं। तो उन्होंने कहा है कि भाई अब जल्दी ही वो लॉन्च करने वाले हैं अपनी दो electric scooter, एक होगा माइस्ट्रो, दूसरा उम्मीद जताई जा रही है कि वो ड्यूएट हो सकता है। तो इन दोनों की उम्मीद तो पहले ही थी कि ये आएंगे। अब कंपनी का कहना है कि 2020 के अंदर ही वो इन दोनों को लॉन्च कर देंगे। अब अगली न्यूज़ है वेस्पा electric scooter के लिए कि जून में लॉन्च होने वाला था, इसी साल जून में ये लॉन्च होने वाला था, बट अब इसकी जो डेट है वो शिफ्ट हो गई है। अब ये जुलाई या अगस्त में इंडिया में देखने को मिल सकता है और ये पूरा बन बना के बाहर से आएगा, इंडिया में सिर्फ इसे सेल किया जाएगा। अब आखिरी न्यूज़ आ रही है हीरो इलेक्ट्रिक की तरफ से। हीरो इलेक्ट्रिक कहना है कि जो इंडिया है, इंडिया में जैसे ही कोविड नाइन्टीन ख़त्म होगा उसके बाद इलेक्ट्रिक स्कूटरों की जो सेल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। और मैं अपना खुद बताऊं तो मेरे हिसाब से बढ़नी ही चाहिए, because यहाँ पे जो हमारे पेट्रोल पे हम डिपेंडेंट है ना वो कम हो जाएगा। अब जैसे आप देख सकते हो कोविड नाइन्टीन में अगर मान के चलो एक बार को बंद हो जाते पेट्रोल पंप, तो हम इलेक्ट्रिक व्हीकल को अपने घर में चार्ज भी कर सकते थे। गाइस ये थी इस हफ्ते की ईवी न्यूज़। I hope आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।